आपका स्वागत करता है दोस्तू आप किसी न किसी रूप में कभी न कभी आग का प्रेयोग जरूर करते हैं फिर चाहे वो खाना बनाने के लिए या अन्य किसी काम से मगर कभी-कभी आग का प्रियोग करते समय हमारे हाथ पर जल जाते हैं तो आज हम आपको अपनी इस वीडियो में कुछ ऐसे घरेलो उपचार बताएंगे जिने प्रियोग करने से आप जलने पर जलन और त्वचा पर पढ़ने वाले निशान को खत्म कर सकते हैं तो आईए जानते हैं वह उपए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वह पैल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबसे पहले पासके नमक में थोड़ा सा पानी मिलाकर इसका गाड़ा पेश्ट बनाकर घाव पर लगाएं इससे जले के निसन नहीं पढ़ते हैं और फपोले भी नहीं पढ़ते हैं जले हुए इस्थान पर तुरंद कच्चा आलू काटकर लगाने से जलन नहीं होती है और जले का निसन नहीं पढ़ता है जली हुई तवचा पर प्याच का रस लगाने से जलन नहीं होती है और खाव जल्दी ही भर जाता है गीले आटे को जले हुए स्थान पर लगाने से जलन नहीं होती है और फपोले भी नहीं बढ़ते हैं सरसो के तेल को जले हुए स्थान पर लगाने से जलन और छाले नहीं होते हैं साथ ही जले का निसान भी नहीं बढ़ता है देशी घी को जली तवचा पर लगाने से आराम मिलता है हल्दी को पानी में मिलाकर जली हुई तवचा पर बार बार लगाने से जली हुई तवचा जल्दी ठीक हो जाती है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे नई वीडियो में आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके सरूर बताएं वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थन्यवाद